मैं रोज ट्रेन से काम करने जाती। ट्रेन की भीड़ में रोज कोई मेरे कमर में हाथ डालता और मेरे जिस्म को छूता था। भीड़ की वजह से मैं उस शख्स को देख नहीं पाती। एक दिन उसने मेरे हाथ पर एक चिट्ठी रख दी जिसमें लिखा था, तुम्हें पैसे कमाने हैं तो इस पते में आ जाओ। और जब मैं वहां पहुंची तो पांच लोगों ने मिलकर मेरे साथ जो कुछ किया, मेरी चीख निकल गई। और जब छठा आदमी मेरे सामने आया तो मेरे आंसू, मेरी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि वह तो। मेरा नाम कविता है। हुआ यूं कि मैं अपने मम्मी पापा के साथ चाचा के घर मुंबई आ गई थी। मेरे चाचा दो कमरे के चौल में रहते थे। मैं अपने पापा के इलाज के लिए मुंबई आई थी, पर मैं बहुत गरीब घर की लड़की हूँ, तो मैं अपने चाचा के बेटे से कहा कि अगर मुझे कोई काम मिल जाए तो पापा के इलाज का खर्चा चला सकूंगी। उसने मुझे एक एड्रेस दे दिया और कहा, यहाँ जाकर काम के लिए बात कर लो। मुंबई में जाने आने के लिए ट्रेन ही सबसे सस्ता और अच्छा साधन है। तो मेरे चाचा का बेटा मुझे स्टेशन तक पहुंचा दिया। यूं तो मेरे चाचा का बेटा रंग रूप में काफ़ी अच्छा है और मुझसे उम्र में एक साल बाद है, पर मैंने उसे कभी ऐसे वैसे नज़र से नहीं देखा था। मैं अभी उन्नीस साल की हूँ। अमित को अपना भाई ही मानती थी। मेरी जज्बात मेरे काबू में थे। मैं साड़ी पहने ट्रेन की सवारी करके उस पते तक पहुंच गई और मुझे काम भी मिल गया, जिससे पगार के रूप में मुझे बीस हजार रुपये मिलने वाले थे। मेरी जाइन एक ज्वेलरी शॉप में लगी थी और मुझे साड़ी पहन कर आना था। सुबह बारह से रात के आठ हजार तक शॉप में रहना था। मैं काफ़ी खुश हो गई थी कि इससे मेरे पापा के इलाज में मदद हो जाएगी। मेरे भैया गांव में ही रह गए थे और खेती संभाल रहे थे। घर आकर मैंने अपनी मम्मी पापा से कह दिया, मुझे काम मिल गया है, तो वह काफ़ी खुश हो गए थे। काफ़ी दिनों बाद मैं अपने पापा के चेहरे में खुशी देखी थी। उन्हें कैंसर हुआ था और उसी का इलाज चल रहा था, जिसके लिए ढेर सारे पैसों की ज़रूरत थी। चाचा की मेहरबानी थी कि हमें रहने को दे दिया था। मेरे चाचा फिल्म इंडस्ट्री में ही छोटे मोटे काम करते थे और चाची लोगों के घरों में काम करती थी। चाचा का बेटा भी कमाने वाला था, तो उन्हें पैसों की ज्यादा दिक्कत नहीं थी और अब मैं भी एक अच्छी सी साड़ी पहने काम के लिए निकल गई थी। पर जैसे ही मैं लोकल ट्रेन में चढ़ी तो धीरे धीरे ट्रेन में भीड़ भरती चली गई। मेरे चाचा के बेटे ने पहले ही सावधान कर दिया था कि ज्यादा पैसे लेकर मत जाना। मैंने थोड़े मोटे पैसे एक छोटे से मोबाइल में ले लिया था और हाथ में एक पर्स थी। एक हाथ में मैंने उसे पकड़ा था और दूसरे हाथ से ट्रेन को पकड़कर खड़ी थी कि तभी धक्का मुखी शुरू हो गई। अचानक ही मैंने एक अपने पेट पर और कमर पर किसी का हाथ फिल किया। भीड़ इतनी थी कि पीछे मुड़कर देख पाना भी संभव नहीं था। न जाने कौन इस भीड़ का फायदा उठाकर मेरे बदन को इस तरीके से छू रहा था। मेरे अंदर भी एक सिहरन पैदा हो गई। जब मेरा स्टेशन आया तो मैं किसी तरीके से उतर गई थी, पर मैं बुरी तरीके से कांप रही थी।
आखिर कौन हो सकता है जिसने मेरा इस तरह से, मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। मैं किसी तरीके से अपने काम पर पहुंच गई थी और दिन भर के कामकाज में मैं उस हादसे को भूल गई थी। शाम को घर जाते वक्त मुझे फिर से डर सताने लगा था। आज एक भला आदमी था जो कि मुझे अपनी सीट में बैठने को दे दिया था। जब मैं घर पहुंची तो अब मैं इस बारे में सोचने लगी थी। मुंबई में कम से कम मुझे छह महीने रुकना था। मैं देखने में काफ़ी खूबसूरत हूँ, काफ़ी गोरी लंबी और बात भी बहुत अच्छे से कर लेती हूँ, जिस वजह से मुझे देखते ही नौकरी दे दी थी। अगले दिन मैं फिर से तैयार होकर ट्रेन पर चढ़ गई थी, पर यही सोच रही थी कि आज भी कुछ ऐसा वैसा ना हो। मेरी किस्मत अच्छी थी कि आज ट्रेन में भीड़ कम थी, लेकिन दो स्टेशन बाद ही काफ़ी भीड़ हो गई और आज फिर से किसी ने मेरा पेट पकड़ लिया और मेरे खुले हुए कमर में हाथ फेरने लगा था। डर और शर्म से चिल्ला भी नहीं पा रही थी, कहीं मेरी बेइज्जती ना हो जाए। पेट में हाथ फेरता हुआ कभी कभी वह मेरे सीने में भी हाथ लगा देता। न जाने क्यों मुझे बहुत डर लग रहा था, ये सही नहीं, पर भीड़ की वजह से मैं कुछ नहीं कह सकती थी। थोड़ी देर बाद मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मुझे कोई नजर नहीं आया। आसपास तो कुछ औरतें और बूढ़े इंसान थे, तो आखिर कौन हो सकता है जो मुझे इस तरीके से हाथ लग रहा होगा, मेरे बिल्कुल ही समझ से बाहर था। हालांकि वापस आने टाइम तो सब ठीक था। जब मैं घर आई तो काफी परेशान थी। अमित मेरे पास आ गया और कहने लगा, क्या बात है, इतनी परेशान क्यों नजर आ रही हो? मैंने हिम्मत करके अमित को सारी बात बता दी। कोई है जो ट्रेन में मेरे जिस्म में हाथ डालता है। उसने कहा, मुंबई में तो ये सब कुछ होता रहता है, तुम घबराओ मत और जो भी हो रहा है किसी को मत बताओ, इससे तुम्हारी बेइज्जती होगी। बस तुम्हें हाथ ही लगाएगा, इससे अधिक तो कुछ नहीं कर सकता। मुझे लगा था अमित मेरी मदद करेगा, पर उसकी यह बात सुनकर एक पल के लिए तो मुझे उस पर गुस्सा आने लगा था। लेकिन अगले ही पल अमित ने कहा कि तुम बहुत खूबसूरत और हसीन हो, तुम्हें देखकर लड़कों को अपने आप पर कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, शायद इसी वजह से तुम्हें हाथ लगा देते हैं। वैसे तुम्हारी कहाँ कहाँ पर हाथ लगाया? मुझे शर्म आने लगी कि आखिर मैंने उसे ये बात क्यों कह दी, लेकिन अचानक ही अमित ने एक ऐसी हरकत की जिसकी मुझे उसे उम्मीद नहीं थी। मेरे पेट में हाथ फेरने लगा था। मैंने कहा, अमित क्या कर रहे हो, कोई देख लेगा। अमित ने कहा, अच्छा कोई नहीं देखेगा तो ठीक है ना। मुझे इस पर गुस्सा आने लगा था। मैंने कहा, तुम बहुत गंदे हो, मुझे लगा था तुम मेरी मदद करोगे। उसने कहा, ये छोटी मोटी बातें होती रहती हैं, ये बड़ा शहर है मेरी जान। जब मेरी मम्मी पापा इलाज करके घर लौटे तो थोड़े परेशान नजर आ रहे थे। मैंने पूछा तो कहा, पैसे की बहुत दिक्कत है बेटा, इलाज में बहुत खर्चा हो रहा है। मेरी माँ रोने लगी और कहने लगी, अगर ऐसा ही चला तो कहीं इलाज बीच में ही ना रुक जाए।
मैं भगवान से प्रार्थना करने लगी थी कि कोई चमत्कार हो जाए और मेरे पास पैसे आ जाए जिससे मेरे पापा मम्मी का इलाज हो जाए, क्योंकि इस इलाज में लाखों के खर्च था और मेरे पापा तो गांव के छोटे मोटे किसान हैं। अगर प्राइवेट से इलाज न कर पाए तो सरकारी अस्पताल में तो भगवान भरोसे ही हैं। मैं काफी सोच में पड़ गई थी कि मुझे नींद भी नहीं आ रही थी और मैं बार बार भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि वह मुझे कोई रास्ता दिखा दे, किसी तरह पैसे का इंतजाम हो जाए। मुझे नहीं पता था कि भगवान मेरी सुन लेगा और मुझे एक ऐसा रास्ता दिखाएगा जिससे मेरी जिंदगी और मुसीबत में पड़ जाएगी। अब अगर भगवान से कुछ मांगू तो आपको दो रास्ते तो देते हैं, एक सही होता है, दूसरा गलत होता है। सही रास्ता बहुत मुश्किल होता है, लेकिन गलत रास्ता आपको आसानी से पैसे दे देता है। लेकिन मुझे ऐश करने के लिए पैसे नहीं चाहिए थे, मुझे अपने पापा की जिंदगी के लिए पैसे चाहिए थे। अगले दिन फिर मैं ट्रेन पर चढ़ गई थी। मेरे अंदर एक नाउम्मीदी थी और एक लाचारी कि तभी पीछे से एक हाथ मेरी कमर पर आ गया। वह हाथ मेरे जिस्म के हर अंग को छू रहा था, लेकिन तभी किसी ने मेरा हाथ पकड़ लिया और मेरे हाथ में एक चिट्ठी थमा थी। मैं पीछे मुड़ी तो कोई नजर नहीं आया। अब मैं यही सोचने लगी कि आखिर वह कौन होगा जिसने मेरे हाथ में यह चिट्ठी थमाई होगी। मैंने उसे अपनी पर्स में रख लिया था और फिर काम में बिजी हो गई। जब मैं घर आई तो मुझे उसे चिट्ठी का ख्याल आया कि आखिर इसमें क्या लिखा होगा। जब मैं उस चिट्ठी को खोली तो उसमें लिखा था, तुम्हें ज्यादा पैसे कमाना है तो इस पते में आ जाओ। मुझे लगा शायद यह चिट्ठी भगवान के ही किसी बंदे ने भेजा हो
और भगवान मेरी मदद करना चाहते हो। आज भी मेरे पापा मम्मी इलाज से वापस आए तो बहुत रोने लगे थे। मैंने मम्मी से पूछा कि मम्मी कितने पैसे चाहिए तो कहने लगी एट लाख रुपए चाहिए। एक लाख तो हमने जुगाड़ कर लिया है, लेकिन सेवन लाख रुपए कहाँ से लाएंगे और बिना इलाज के तेरे पापा तो मर जाएंगे। मेरे पापा मम्मी इस कदर रो रहे थे कि मेरा दिल एकदम बैठ गया था। फिर मैंने उस चिट्ठी वाली बात अपनी मम्मी से कह दी। मैंने कहा, माँ, मैं भगवान से कल रात प्रार्थना कर रही थी कि मुझे कोई रास्ता दिखा दे और फिर आज ही एक चिट्ठी मिली। पर मेरे पापा मम्मी सोच में पड़ गए थे कि आखिर ज्यादा पैसा के लिए वह लोग मुझे कुछ गलत काम तो नहीं करवाएंगे। मैंने कहा, पापा, हमें इंसान पर भरोसा रखना चाहिए। इस दुनिया में अच्छे लोग भी हैं और मुझसे जो भी काम बोलेंगे मैं कर दूंगी, क्योंकि इसके अलावा और हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। मेरी माँ ने कहा, तू अब जवान हो गई है और खूबसूरत लगती है, कहीं इन लोगों ने तेरी इज्जत के साथ तो कुछ।
मेरी मम्मी की बात सुनकर तो मैं भी बेचैन होने लगी थी, क्योंकि ट्रेन में कोई बंदा मेरे जिस्म में हाथ लगाता है, कहीं उसी ने वह चिट्ठी तो नहीं दी। चिट्ठी वाली बात को भूलकर मैं रोज काम पर जाने लगी थी, लेकिन मेरी मम्मी पापा के पैसे अब खत्म होने लगे थे और मेरी जितनी कमाई थी उससे सात लाख रुपए नहीं हो पाएंगे।
मेहनत की कमाई से यह पैसा जुगाड़ करते करते तो मेरे पापा की जान ही चली जाएगी। मैं चिट्ठी में लिखो पते को देखने लगी थी और सोचने लगी कि एक बार जाकर पता लगा लेती हूँ, अगर गलत काम होगा तो नहीं करूंगी। मैंने अपनी माँ से इजाज़त ले ली थी और फिर उस पते में लिखो नंबर पर कॉल किया। उसने मुझे संडे के दिन बुला लिया था जिस दिन मेरी छुट्टी होती थी। कहा था, पूरे दिन पूरी रात का काम होगा तो तुम अपनी मम्मी पापा से बात कराना। मैं इस बात से हैरान थी कि उनको मेरी छुट्टी का दिन और मेरे मम्मी पापा के बारे में कैसे मालूम हुआ। मैं संडे को सुबह ही उस पते पर पहुंच गई। वहां एक लड़का खड़ा था, उसकी उम्र 25 साल की होगी। देखने में काफी रईस लग रहा था और मैं यही सोच रही थी कि शायद इसके पास बहुत सारे पैसे होंगे जिस वजह से वह मुझे मदद करना चाहता है। इतना रईस लड़का ट्रेन में तो नहीं सफर कर सकता, फिर आखिर यह चिट्ठी मुझे किसने दी होगी? उसने कहा कि आज की कीमत में हम तुम्हें एक लाख देंगे
और उसके बदले में तुम्हें आज पूरा दिन और पूरी रात हमारे साथ रहना पड़ेगा। मैंने मासूम चेहरा बनाकर पूछा कि मुझे कोई काम तो करना पड़ेगा ना, इतना पैसा आप दोगे? उसने कहा, तुम इतनी खूबसूरत हो, बस तुम्हें हमारी ज़रूरत को पूरी करनी पड़ेगी। उसकी बात सुनकर तो मैं घबरा गई, पर वह लड़का अपनी जेब से वन लाख रुपये निकाल कर दिया, कहा, पहले इसे रख लो और फिर अंदर चलो। वह मुझे घर पर लेकर आ गया था। पैसा देखकर मुझे अपने पापा का चेहरा नजर आया था जिसकी उनको सख्त जरूरत थी। मुझे एहसास हो गया था कि यह लड़का मेरी इज्जत खराब करेगा। जब मैं कमरे के अंदर आई तो फोर लोग वहां और मौजूद थे। अब मैं बहुत घबरा गई और उसकी तरफ देखने लगी। मैंने कहा, इतने सारे लोग। उसने कहा, पैसे भी तो ज्यादा है, तुम सब कुछ झेल लोगी, घबरा मत, टू और बंदे आएंगे। अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं था या फिर शायद वहां से भागने का रास्ता था, पर मैं एक ही जगह बर्फ की तरह जम गई थी, जैसे मानो मुझे लकवा मार गया हो या सांप काट लिया हो। मैं हिल भी नहीं पा रही थी और वह लोग सारी रात मिलाकर कभी एक एक करके तो भी कभी साथ में मिलकर मेरी इज्जत को नोच ली। जब वह लोग मेरे साथ यह सारा सुलूक कर रहे थे तो मैं यही सोच रही थी कि और दो आदमी न जाने कौन होंगे, लेकिन अब तक बस चार ही लोग थे जो मेरे साथ यह सब कुछ कर रहे थे। मेरे पेट में बहुत दर्द होने लगा था, पर यह लोग रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे, जैसे कि उन पर कोई शैतान हावी हो। मेरी हालत इतनी खराब कर दी थी कि मैं उठ भी नहीं पा रही थी कि तभी वह लोग कमरे से बाहर चले गए और
उसका पांचवा साथी कमरे के अंदर आ गया। मैं उसकी ओर देखना भी नहीं चाहती थी। मैं बस चाहती थी किसी तरीके से रात खत्म हो जाए और मैं घर जा सकूं। मेरी हालत इतनी खराब थी कि मुझे अब झेला नहीं जा रहा था। पांचवा आदमी मेरे पास आ गया और मेरे साथ कुछ करने ही जा रहा था कि मैं उसकी शक्ल देखी तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। वह कोई और नहीं बल्कि मेरे चाचा का बेटा अमित था। मैं कहने लगी, अमित ये सब क्यों? मेरी आंखों से आंसू आ गए थे, पर तभी बाकी के चारों लोग अंदर आ गए और अमित मुझे इशारे से चुप करने को कहा। मेरे कानों में आकर कहा, कुछ मत कहना, बस जैसा कर रहा हूं करती जाओ, इसी में हम दोनों का भला है।
उसकी बातें सुनकर मैं चुप हो गई थी। न जाने अमित ने मुझे ऐसा क्यों कहा होगा। कहीं यही तो इन लोगों का दलाल नहीं। दोनों के भले की बात क्यों कर रहा था, मेरे समझ से बाहर था। मेरे अपने भाई ने मेरे साथ दो दो बार गलत काम किया और वह सारे लोग यह सब कुछ देखते रहे। लेकिन फिर वह लड़का जो पहली बार मुझसे मिला था, मेरे पास आकर कहा कि अब हमारा छठा आदमी आएगा और उसके बाद ही तुम यहाँ से आज़ाद हो जाओगी, कहकर वह पांचों घर से निकाल कर चले गए। मैं किसी तरीके से उठकर बाथरूम चली गई और नहाने लगी। अपने शरीर की वह गंदगी धोने लगी कि तभी उनका छठा साथी अंदर आ गया। छठे आदमी को देखकर डर के मारे मेरी हालत खराब हो गई थी। वह करीब पैंतीस साल का आदमी था। मुझे नहाता देख बहुत ही गंदी निगाहों से मुझे घूर रहा था और फिर मेरे पास आ गया और कहने लगा, तुम जैसी गंदी औरत, बस इतना ही कहा था कि मैं रोने लगी। अब मुझसे अपना दर्द नहीं सहा जा रहा था। मैं उसे कहने लगी, मैं गंदी औरत नहीं हूँ, मेरे पापा को कैंसर है, बस उसकी जान बचाने के लिए मैं आज इस कदर मजबूर हो गई हूँ। मुझे ऐशो आराम नहीं चाहिए, मुझे दौलत शोहरत नहीं चाहिए, बस अपने पापा की जिंदगी चाहिए। मेरी बात सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। कहने लगा, तुम्हारे पापा के इलाज के लिए कितने पैसे चाहिए? मैं उस वक्त भी बाथरूम में बिना कपड़ों के नहा रही थी। उसने मुझे एक टॉवेल दे दिया, कहा पहले कपड़े पहन लो, फिर बात करते हैं। मुझे लगा शायद यही आदमी भगवान का वह फरिश्ता हो, शायद मेरी कहानी उसके दिल को छू ली हो। मैंने अपनी साड़ी पहन ली, फिर उसके पास आई और उसे सारी बातें बता दी थीं। सारी बात सुनने के बाद उसने कहा कि मेरी भी एक बेटी है, मेरी पत्नी की मौत हो चुकी है और आज मैं तुमसे अपनी प्यास मिटाने आया था,
अपना अकेलापन दूर करने आया था, लेकिन तुम यह सब कुछ अपने पापा के लिए कर रही हो तो मुझे भी मेरी टू साल की मासूम बच्ची का ख्याल आ गया। तुम्हें और बाकी सिक्स लाख चाहिए ना, वह मैं तुम्हें दे दूंगा। उसके बदले में तुम मेरे घर पर वन साल के लिए मेरी बच्ची को संभाल लेना। तुम्हारा खाना पीना रहना मेरे घर पर ही होगा। उसकी बात सुनकर मैं उनका हाथ पकड़कर रोने लगी थी और उनसे कहने लगी, आप तो मेरे लिए फरिश्ता हो, इन पैसों से मेरे पापा का
पापा का इलाज हो जाएगा और आपकी दो साल की मासूम बच्ची को मैं माँ का प्यार दूंगी, उसके साथ खेलूंगी को कूदूंगी, उसे सब कुछ सिखाऊंगी, आपके घर के सारे काम भी कर दूंगी। उसने मुझे आर एस सिक्स लाख दे दिए। अब मेरे पास आर एस सात लाख हो गए थे। मैंने उस आदमी से कहा, मालिक, अब से मैं आपकी नौकरानी हूँ। आपके घर जाने से पहले मैं यह पैसे अपने मम्मी पापा को देना चाहती हूँ। वह मुझे अपनी कार में बैठकर चौल में लेकर आए थे और कहा, अपनी मम्मी पापा को पैसा देकर आ जाओ और हाँ, अपने कपड़े भी लेकर आना। मैं अपने घर आ गई थी। मेरी हालत बहुत खराब थी, पर मैं अपनी मम्मी पापा को दिखाना नहीं चाहती थी। मुझे उसे घर में जाना था जहां मेरे भाई ने मेरे साथ रात भर गलत काम किया था। हिम्मत जुटाकर मैं उस घर के अंदर पैर रखी तो घर पर सारे लोग मौजूद थे। अमित भी वहीं पर बैठा था जो मेरे साथ नजरें नहीं मिल पा रहा था।
मैंने अपनी मम्मी के हाथ में वह आर एस सेवन लाख थमा दिए। मेरी माँ देखकर तो रो पड़ी और मुझे गले से लगा लिया था, लेकिन यह देखकर अमित के चेहरे का रंग उड़ गया था और सोचने लगा, इसे तो आर एस वन लाख मिले थे, फिर एक लाख के सात लाख कैसे बन गए? मैंने कहा, माँ, मुझे एक घर पर नौकरानी का काम मिला है। एक साल रहकर उनके दो साल की बेटी का ध्यान रखना होगा और घर में सारे काम करने होंगे। मेरे पापा मम्मी दोनों साथ में बोल पड़े, ये तो बड़ा नेक काम है बेटा। मैंने कहा, आप लोग अच्छे से रहना और अपना इलाज करवा लेना। कहकर मैं अपने कपड़े बांध ली। मम्मी पापा को गले लगाने के बाद मैं घर से बाहर निकल गई। अमित भी मेरे पीछे पीछे निकला था क्योंकि उसे तो शायद मामला समझ में नहीं आ रहा था, पर उसने देख लिया कि मैं किसके साथ जा रही हूँ। उस आदमी के घर में आ गई थी और पहले दो तीन दिन तो मालिक और उनकी बेटी की खूब सेवा की। एक दिन मालिक ने खूब शराब पी ली और उस रात वह मेरे कमरे में आ गए। मैं काफी घबरा गई और उनसे पूछने लगी, मालिक क्या बात है, कुछ चाहिए क्या? वो मेरे एकदम करीब आ गए और मेरे सर पर हाथ रखने लगे। कहने लगी, मैं बहुत अकेला हो गया हूँ और तुम्हें यहाँ इसीलिए लाया हूँ क्योंकि तुमको देखते ही तुम पर दिल आ गया था और यही वजह थी कि मैं तुम्हें घर पर लेकर आया हूँ। अब तुम हर रात मेरी जरूरत मिटाओगी, पूरे साल भर तुम मेरी बनकर रहोगी। ये कहकर उसने उस दिन की कसर पूरी कर ली। उसकी बात सुनकर मुझे इतना सदमा लगा था, मेरी आंखों से आंसू आ गए थे। मैं इस आदमी पर विश्वास किया था, इसे भगवान का बंदा समझा था, पर इसने मुझे इतना बड़ा धोखा दिया। मालिक मुझे कमरे में लॉक करके दिन में काम पर चले जाते थे। अपने घर के सारे काम के अलावा भी हर रात मेरे कमरे में आ जाते थे और मैं एकदम पत्थर की बन गई थी, जिसे तोड़ो तो खून नहीं। जब भी मेरे पास आता मैं कोई रिएक्ट नहीं देती। किसी तरीके से प्रार्थना कर रही थी कि यह एक साल बीत जाए और मैं जिल्लत की जिंदगी से आज़ाद हो जाऊं। छह महीने ही बीते थे कि एक दिन दरवाजे पर कोई आ गया था। उस वक्त मालिक घर पर नहीं था, मैं और उनकी बेटी ही थे और दरवाज़ा बाहर से लॉक था, पर कोई था जो कि दरवाजे को जोर जोर से पीट रहा था और मैं बहुत घबरा गई थी कि अब कौन सी नई मुसीबत मेरे ऊपर आने वाली है। तभी कोई दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ गया। मैं और उसकी बेटी बेडरूम में दुबक कर बैठे थे और वह शख्स बेडरूम के अंदर आ गया। वह कोई और नहीं बल्कि मेरा भाई अमित था। उसे देखकर ही मैं चौंक उठी और कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मेरी जिंदगी अब नर्क बन चुकी है, चले जाओ यहाँ से। तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। क्या तुम ही वह दलाल थे, वो चिट्ठी लिखने वाले? मुझे सच सच बताओ, क्योंकि बाकी के लड़के तो बहुत रईस थे। उसने कहा, कविता तुम मुझे माफ कर दो, विश्वास करो मैंने जो कुछ भी किया मजबूरी में किया। मैंने कहा, ऐसी क्या मजबूरी थी कि तुमने मेरी जिंदगी नरक बना दी? उसने कहा, मैं गलत धंधे में पड़ गया था, ड्रग्स स्मगलिंग करने लगा था, लेकिन मैं इतनी बुरी तरह फंस गया था कि उसे बाहर नहीं निकल पा रहा था। लेकिन आखिरकार मुझे एक रास्ता मिला था।
मैं उन चार लड़कों से कहा था कि मुझे इससे निकलने में मदद करें और उसके बदले में मैं एक नई उभरती मॉडल को उनके पास लेकर आऊंगा। तुम्हारा चेहरा भी किसी मॉडल से कम नहीं था। तुम बहुत ही हसीन हो। तुम्हारी मदद से मैं इस धंधे से बाहर निकल आया। मैंने कहा, उस रात तुमने मेरे साथ फिर वह शुरू क्यों किया? मैं तुम्हारी बहन थी ना? पर तुमने भी मेरे मजे लिए थे। उसने कहा, उन लोगों को नहीं मालूम था कि मैं तुम्हारा भाई हूं। मैं करने में मजबूर था, इसलिए तुम्हें शांत रहने को कह रहा था। अब मैं सारे बुरे काम छोड़ चुका हूं। मुझे शक हुआ था कि यह आदमी जो तुम्हें अपने साथ बेटी का ध्यान रखने के लिए ले आया था, वह तुम्हारे साथ गलत काम तो नहीं करता। तो मैंने उस आदमी से दोस्ती कर ली थी और फिर जब मुझे पता चला कि वह तुम्हारे साथ गलत काम करता है, तो मैं यहाँ तुम्हारे पास तुम्हें बचाने आ गया। मैंने कहा, तुमने बहुत देर कर दी। छह महीने बीत गए हैं। छह महीने से मैं झेल रही हूँ। लेकिन फिर उसने जो कहा वह सुनकर मैं उसे गले लगा ली। कहा, तुम्हारे पापा बिल्कुल ठीक हो गए हैं और वह गांव जाने वाले हैं। वह तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। मैं तुम्हें लेने आया हूँ, चलो मेरे साथ। पहली बार अमित ने कुछ अच्छा काम किया था। मैं उसके साथ उस घर से बाहर निकल गई। दिल में एक डर तो था कि वह मुझे धोखा ना दे। इस बार उसने धोखा नहीं दिया। वह मुझे घर लेकर आ गया था। मेरे पापा और मम्मी गांव जाने वाले थे। मुझसे कहा कि तुम भी हमारे साथ चलो। लेकिन तभी अमित ने कहा कि बड़े पापा, मैं कविता से शादी करना चाहता हूँ। यह सुनकर सारे घर के लोग बोलने लगे, पर तुम दोनों तो भाई बहन हो। मैं भी बहुत ही अजीब निगाहों से उसे देखने लगी थी, लेकिन मैं जानती हूँ उसने ऐसा क्यों कहा होगा, क्योंकि अब मैं किसी और के लायक नहीं रही हूँ और शायद ऐसे वह अपनी गलती सुधारना चाहता होगा। मैंने अपने पापा से कहा, पापा मुझे इस दुनिया से बहुत डर लगता है। ये दुनिया सही नहीं है पापा, आप मेरी शादी अमित से ही करवा दें। मुझे विश्वास है कि वह मेरी हिफाजत करेगा। जब हम दोनों राजी थे तो घर वाले मान गए थे। हालांकि मेरे मन में अब अब भी डर था कि मुझे अमित धोखा ना दे, पर उसने मुझे धोखा नहीं दिया। मुझसे कहा कि मेरी वजह से ही तुम्हारी इज्जत खराब हुई है। मैं तुम्हारी सारी जिंदगी खराब करके उसे बोझ के साथ नहीं जी सकता। उसने मुझे हमेशा ही प्यार से और इज्जत के साथ अपने घर पर रखा। दोस्तों, क्या अपने भाई से शादी कर मैंने सही की, जिसकी वजह से मैं यहाँ तक पहुंच गई थी? आपको क्या लगता है? कमेंट करके बताएं और चैनल तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।